नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजीव है और आप देख रहे हो Filmi Opinion. तो अब हम आपके लिए रिव्यू करेंगे ZEE5 की प्लेटफॉर्म में रिलीज़ हुई एक नई ओरिजिनल फिल्म जिसका नाम है लव सितारा। तो कैसा लगा मुझे ये फिल्म डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर में। रिक्वेस्ट एक ही है, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा और कुछ भी अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए, एक साउथ इंडियन जो है फैमिली की बैकड्रॉप में ये कहानी जो है वो दिखाई जा रही है, जहाँ पे बताया जा रहा है कि shobitha Dhulipala जो बेसिकली लीड का एक्टर है इस पर्टिकुलर फिल्म की, उन वो मतलब बहुत ही एक मॉडर्न थिंकिंग वाली लड़की है, लेकिन अपना शादी जो है वो करना चाहती है अपने एंसेस्ट्रल होम में जाके अपने दादी के पास। इन बिटवीन एक सिचुएशन बनता है जहाँ पे उसकी मतलब वो जो है वो प्रेग्नेंट हो जाती है और वो फोर्स्ड मैरिज के लिए राजी होता है अपने बॉयफ्रेंड के साथ। लेकिन जाने के बाद वो suddenly she realise that the importance of the relationship and किसी को अगर कुछ छुपाना या फिर मान लीजिए कुछ छुपा के शादी करना, किसी को चीट करना, ये सब जो है ये सारी चीज़ें उसके सामने आती है और बहुत सारे सिचुएशन फैमिली में बनती है। तो वो एक किनारे पे आके खड़ी होती है, क्या उसको ये शादी करना है या नहीं करना है। तो बेसिकली ये एक फैमिली ड्रामा है along with some real emotional crisis, real some relationship crisis, उसके ऊपर जो है फिल्म को बनाई गई है। तो दोस्तों, जो मुझे पॉजिटिव लगी है फिल्म के अंदर में, देखिए इसका ट्रीटमेंट जो है काफ़ी रियलिस्टिक ट्रीटमेंट है, कुछ भी ओवर द टॉप नहीं दिखाया गया है। एक इंडियन वेडिंग के अंदर में जो जो चीज़ें, रस्म रिवाज, सारी फैमिली मेम्बर्स की एंगेजमेंट वगैरह जो है वो दिखाई गई है। लेकिन इसी के साथ फैमिली मेम्बर्स के अंदर में जो जो टेंशन्स रहती हैं, जो जो चीज़ें रहती है, प्रॉब्लम्स रहती हैं, उसको भी अलॉन्ग साइड अच्छी दिखाई गई है। तो काफ़ी जो है चीज़ें काफ़ी शटल रखी गई है, कोई ओवर द टॉप ट्रीटमेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा ड्रामा नहीं है, बहुत सिंपल तरीके से कहानी को बताया गया है। The simplicity is the best part of this particular film. One hour forty five minutes की फिल्म है तो काफ़ी लंबा भी नहीं है, आपको उतना बोरडम फील नहीं होगा। लेकिन the problem there are definitely there are some problem, वो है द रियल परफॉर्मेंस। मतलब कोई भी ऐसा स्टैंड आउट परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर में दिखेगा नहीं। जो ये रिलेशनशिप के ऊपर बनाई गई फिल्म है तो वहाँ पे आपको डेफिनेटली परफॉर्मेंस, तगड़े परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया होना डिमांड करता है। लेकिन यहाँ पे shobitha Dhulipala छोड़ के बाकी किसी का भी performance, even Sonali Kulkarni and there are couple of known actors, but उतना खास एकदम आउटस्टैंडिंग ऐसा कोई परफॉर्मेंस किसी से भी देखने के लिए नहीं मिला। And that is the major drawback of this film. Alongside जो भी है the impactful dialogue, the meaningful dialogue, क्योंकि ये रिलेशनशिप क्राइसिस की जितनी भी मूवीज़ होती है उसमें काफ़ी सारे सीख, बहुत सारी चीज़ें जो है, मतलब वो टीवीएफ वाली जो फिल्म होती है ना कि आपको जो मोरल, तो स्टोरी, ये सब जो बताई जाती है वो काफ़ी यहाँ पे कम लगती है। तो वो मतलब एक ड्रॉबैक है जहाँ पे आपको फिल्म से ऐसा कुछ सीखने के लिए नहीं मिलता है। The problems are genuine, the way it is shown that is very innocent, way, but जो सीख जो है वो कम्प्लीटली नहीं मिलती है। तो ये एक चीज़ है जो मुझे थोड़ा खटकती है। और तीसरा जो मैं कहना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पे ना मतलब प्रॉब्लम्स तो डेफिनेटली बताई गई है और प्रॉब्लम्स को बहुत जल्द जल्द में सॉल्व भी कर दिया गया है। कोई भी ऐसा प्रॉब्लम जो होता है ना एक इंसाइटिंग इंसिडेंट कि फिल्म अचानक से क्या हुआ, तो वो इंसाइटिंग इंसिडेंट बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा तरीके से उसको बिल्डअप किया गया है। Suddenly she realise that she is pregnant but with whom, ये पॉइंट में जाके फिल्म जो है एक ब्रेक लेती है और वहाँ से जाके जो क्लाइमैक्स तक जाती है वो काफ़ी फ्लैट हो जाती है। तो that is the major drawback in writing, जहाँ पे क्लाइमैक्स उतना तगड़ा नहीं मिलता है। एंड उसके बाद जो रेजोल्यूशन है वो रेजोल्यूशन पार्ट में भी दो चार कविता वविता जो है वो दिया गया है, लेकिन वो उतना भी ऐसा नहीं कि खास मतलब यू रिमेंबर दोज लाइंस, आप रिलेशनशिप गोल्स में उसको लिखो या फिर Facebook में उसका आपका जो है रील्स बनाया जाए, ऐसे कुछ ब्रिलियंट लाइंस, ब्रिलियंट मोमेंट्स, तो ऐसा कुछ क्रिएट नहीं होता है। और देखिए कोई भी फिल्म का ना एक मैजिक होता है, मतलब वो मैजिक हर फिल्म में होना ज़रूरी है टू अट्रैक्ट दी ऑडियंस, जहाँ पे ऑडियंस आपके साथ सेम लाइन रहे। लेकिन ऐसा एक मोमेंट, ऐसा एक सीन, ऐसा एक सिचुएशन जो वो मैजिक क्रिएट करता है, तो वो मैजिक जो है इस फिल्म में अंदर में क्रिएट नहीं होती है। It's very flat kind of a watch. ऐसा नहीं कहूँगा कि बहुत ख़राब लगेगा, बट इट्स नॉट दैट कि you will take something out of this movie और आप जाने के बाद भी बोलोगे भाई क्या मैंने देखा, क्या बढ़िया चीज़ें थी, ऐसा भी फील आपको नहीं आएगा। So it's basically a time pass, one time kind kind of a watch movie. बहुत ख़राब नहीं बोल रहा हूँ, but it's an average watch. तो यही था बेसिकली मेरा review about the film called Love Sitara. तो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में आके बता सकते हो। कुछ भी अगर इस वीडियो से अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपके साथ मेरा अगला कोई वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।